प्यारे बच्चों, इस वीडियो में kaksha 10 ganit Manohar re adhyay 4 द्विघात समीकरण के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें प्रश्नावली 4 ही है। क्वेश्चन नंबर 20 के आगे के प्रश्न इसमें हल किए जाएंगे। यदि समीकरण के एक्स आगे ब्रैकेट में दिया है एक्स माइनस दो प्लस छः बराबर जीरो के मूल बराबर हों तो के का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ आएंगे हम हल, हल में हमें क्या मिलेगा, पहले हम समीकरण लिख लेंगे, यानी के एक्स एक्स माइनस दो प्लस छः बराबर जीरो है। अब अंदर गुणा करेंगे तो के एक्स स्क्वायर माइनस दो के एक्स प्लस छः बराबर जीरो की तुलना A x square B x plus C बराबर जीरो से करेंगे। से तुलना करने पर तो जब हम तुलना करेंगे तो ए बराबर हमें के मिलेगा, बी बराबर हमें माइनस दो के यहाँ से यहाँ तक मिल जाएगा और सी बराबर छः मिलेगा। अब यहाँ पर मूल बराबर है, यानी प्रश्नानुसार जब मूल समान होते हैं, बराबर होते हैं तो डी बराबर जीरो होता है, यानी B square minus four A C बराबर जीरो होगा। बी माने माइनस दो के इसका whole square minus four A माने के और सी माने छः। अब आगे आएंगे तो माइनस दो का के का स्क्वायर करेंगे, दो दूनी चार के स्क्वायर बन जाएगा, माइनस चार छंग चौबीस के बराबर जीरो होगा। तो चार के कॉमन ले लेंगे तो के और माइनस चार छंग चौबीस बन जाएगा। यदि हम पहला जीरो करते हैं तो के बराबर जीरो मिलेगा और यदि दूसरा जीरो करते हैं तो के बराबर हमें छः मिल जाएगा। तो यही हमारे आंसर हो जाएंगे दोनों, के बराबर जीरो या के बराबर छः। प्रश्न संख्या 21, समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस नौ बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति यानी लक्षण बताना है। तो हल, तो पहले हम समीकरण लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस नौ बराबर जीरो। अब इसकी तुलना किससे करेंगे, A x square plus B x और प्लस सी बराबर जीरो से करने पर जब हम तुलना करेंगे तो यहाँ हमें ए बराबर यहाँ वन मिलेगा और बी बराबर हमें मिल जाएगा माइनस छः और सी बराबर ये नौ हो जाएगा।
तो पहले तो हम विविक्त कर d बराबर निकालेंगे तो d बराबर होता है b square minus four a c. तो बी स्क्वायर माने माइनस छः का स्क्वायर और माइनस फोर ए माने ए और सी माने नौ। तो ये बना छत्तीस छः छत्तीस और नौ चौक छत्तीस बराबर जीरो आ गया। चूँकि d बराबर जीरो हो गया, इसलिए समीकरण के मूल, समीकरण के मूल जो होंगे वह वास्तविक तथा समान होंगे, वास्तविक तथा समान होंगे। अगला आ जाएंगे प्रश्न संख्या बाईस। तो बाईस दिया है कि यदि समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस के बराबर जीरो के मूल बराबर हो तो के का मान ज्ञात कीजिए। फिर आएंगे हम हल, हल में समीकरण लिखेंगे तो तीन एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस के बराबर जीरो है। अब की तुलना हमें करना है a x square plus b x plus c बराबर जीरो से करने पर तो हमें क्या मिलेगा, ए बराबर तीन मिल जाएगा, बी बराबर माइनस बारह मिलेगा और सी बराबर हमें के मिल जाएगा। तो यहाँ पर मूल समान है, यानी प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार चूँकि मूल समान है इसलिए d बराबर जीरो है, b square minus four a c बराबर जीरो है, b का मान माइनस बारह है और फोर ए का मान तीन है, सी का मान के है। तो ये चार तीन बारह के राइट में जाएगा प्लस बनेगा, ये एक सौ चौवालीस बन जाएगा बारह बारह में, ये बारह के माइनस था प्लस हो गया तो बारह का भाग दे देंगे एक सौ चौवालीस बटे बारह बराबर बारह, यही हमारा के का आंसर हो जाएगा। अगला है तेईस में ए दिया है निम्नलिखित समीकरणों के मूल सूत्र द्वारा ज्ञात कीजिए। तो तेईस के ए में पहले हम आएंगे हल, हल में समीकरण नौ एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स प्लस दो बराबर जीरो है। अब इसकी तुलना हमें किससे करना है, a x square plus b x है प्लस सी बराबर जीरो से करने पर जब हम तुलना करेंगे तो ए बराबर नौ मिलेगा, बी बराबर माइनस दस मिलेगा और सी बराबर दो मिल जाएगा। तो पहले तो हम विविक्तिकर डी निकालेंगे, B square minus four A C, तो बी माने माइनस दस का स्क्वायर माइनस फोर ए माने नौ और सी माने दो, तो दस दहा में सौ बना। अब मिला चार दूनी आठ, आठ नवा बहत्तर हो गया। घटाएंगे तो दस में से दो आठ मिलेगा, नौ में से सात दो मिलेगा, यानी अट्ठाईस बन गया। अब हमारा जो सूत्र है मूल ज्ञात करने का, x बराबर minus b plus minus under root में b square minus four A C, उसी को हमने डी कहा, अपान टू ए मिला। माइनस बी, बी का मान माइनस दस प्लस माइनस अंडर रूट में डी का मान अट्ठाईस हमने हल कर लिया है, बटे दो ए, ए माने हमें मिला नौ। तो हमें क्या मिला, माइनस माइनस प्लस बना, प्लस माइनस ये बन जाएगा चार गुणे सात, सात चौक अट्ठाईस और नौ दूनी अट्ठारह बन गया। तो यहाँ मिला दस और प्लस माइनस चार का वर्गमूल दो, करणी में सात बटे अट्ठारह हो गया, दो कॉमन लेके भाग दे देंगे। तो दो हमने कॉमन ले लिया तो ये बना दो पचे दस प्लस माइनस करणी में सात और बटे हमारा अट्ठारह हो गया। तो दो नवा अट्ठारह, आंसर क्या आया पाँच प्लस माइनस और करणी में सात और पूरे के बटे हमें मिल गया नौ, यानी यही हमारा आंसर हो गया। तो आंसर में चाहे हम अलग अलग लिख सकते हैं, तो यक्स बराबर मिल जाएगा पाँच प्लस करणी में सात बटे नौ, दूसरा यक्स बराबर पाँच माइनस करणी में सात और बटे नौ, और चाहे प्लस माइनस करके कहीं लिखें। अगला है प्रश्न संख्या तेईस का भी, इसको भी हमें मूल सूत्र द्वारा ज्ञात करना है। तो हल यानी ये है हमारा तेईस का बी वाला, जिसमें मिल जाएगा हमारा समीकरण पहले यक्स माइनस वन बटे दो माइनस दो बटे यक्स, यक्स माइनस तीन बटे यक्स मिला। तेरे गुणा करेंगे तो यक्स स्क्वायर माइनस यक्स दो दूनी चार हो जाएगा और नीचे दो गुणे यक्स होगा। यहाँ आएंगे तो यक्स स्क्वायर माइनस तीन बटे यक्स होगा, ये यक्स यक्स से कट जाएगा, अब तिर्यक गुणा होगा। तो लेफ्ट में मिला x square minus x minus चार बराबर दो का हमने गुणा कर दिया तो दो यक्स स्क्वायर माइनस दो तीन छः बना।
सब हमारा लेफ्ट में आएगा तो दो एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर घटाएंगे एक्स स्क्वायर, ये आएगा तो माइनस एक्स था, ये आएगा इस साइड में तो प्लस बन जाएगा। अब आगे है इधर पहले से माइनस छः है, चार आएगा प्लस चार बनेगा बराबर जीरो। तो x square plus x minus दो बराबर जीरो हो गया। अब इसकी हमें तुलना करनी है, किससे तुलना करेंगे, A x square plus B x plus C बराबर जीरो से। तो ए बराबर एक मिल जाएगा, बी बराबर एक मिल जाएगा, सी बराबर माइनस दो मिल जाएगा। आगे आ जाएंगे तो पहले हम विविक्त कर डी निकालेंगे तो बनेगा B square minus four A C. तो बी का मान मिला हमें वन का स्क्वायर माइनस फोर ए का मान मिला एक और सी का मान मिला माइनस दो। तो एक का वर्ग एक होगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार दूनी आठ, आठ एक नौ बन गया। अब आगे आएंगे तो x बराबर हमारा सूत्र है minus B plus minus under root में B square minus four A C को ही डी कहते हैं, अपान टू ए बना। तो माइनस बी, बी का मान हमें मिला है यहाँ से एक और plus minus under root D, D का मान मिला है नौ और बटे दो ए, ए का मान यहाँ से मिला है वन। तो ये बन गया माइनस वन प्लस माइनस नौ का वर्गमूल तीन बटे दो। अब आगे आएंगे तो धन चिन्ह लेने पर लेने पर तो धन चिन्ह लेंगे तो यक्स बराबर होगा माइनस एक प्लस तीन बटे दो, तो घटाएंगे दो बटे दो और कट के एक आ जाएगा। आगे आ जाएंगे तो ऋण चिन्ह लेने पर तो माइनस चिन्ह लेने पर तो हमें क्या मिलेगा, यक्स बराबर माइनस एक माइनस तीन बटे दो, तो माइनस चार बटे दो काटेंगे तो माइनस दो। तो हमारा आंसर क्या मिला यक्स का, एक मान मिल गया यक्स बराबर वन, दूसरा मिल गया यक्स बराबर माइनस दो, और यही हमारे आंसर हो गए। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.